नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, इस घोर कलयुग में भलाई का ज़माना ही नहीं रहा। इस कलयुग में एक दूसरे को नीचा गिराने के चक्कर में सब लगे हुए हैं दोस्तों। बात की जाए मन सुंदर टीवी सीरियल की तो आज अग्नि ने रूही को पीछे से बहुत ज़ोरदार वार करके उसे घायल कर दी है। दोस्तों, रूही अग्नि की सच्चाई अपने परिवार वालों को बताने ही वाली थी कि अचानक एक डंडे से पीछे से अग्नि ने वार करके रूही को घायल बना दिया। रूही आज अस्पताल में भर्ती हुई है। उसकी स्थिति बहुत ज़्यादा खराब हो चुकी है। रूही अब कोमा में चली गई है। वो बोलने की हालत में नहीं है दोस्तों। अग्नि का पत्ता इस घर से कटने ही वाला था कि उस बेचारी रूही पर ये अग्नि हमला कर दी। दोस्तों, रूही इस हालात में भी अग्नि की सारी सच्चाई अपने परिवार को बताने वाली है। उस पर अग्नि ने ही हमला किया है। रूही ने ये बात अपनी बहन जूही को बता दी है। दोस्तों, अग्नि की असलियत रूही सबसे पहले नाहर को बता देगी। अग्नि ने रूही की हालात ऐसी बना दी है कि उसकी स्थिति कुछ बोलने तक की भी नहीं रह गई है। दोस्तों, इस समय अग्नि नाहर के करीब आने की बहुत कोशिश करेंगी, लेकिन नाहर उसे पसंद नहीं करता है, इसलिए वो रूही के पास ही अस्पताल में ही रहेगा। जूही अपनी बहन के लिए उसके परिवार वालों के सामने सारी सच्चाई खोलकर रख देने वाली है। रूही की इस हालत का जिम्मेवार वो अग्नि को बता देगी। सब लोग अग्नि से सवाल पूछने लगेंगे, तभी रूही भी मोबाइल में कुछ दिखाने की कोशिश करेंगी, जो अग्नि और गुरु माँ के बीच पैसे की लेन देन की वीडियो क्लिप को दिखा देगी। जो यह कहीं ना कहीं सभी को पता चल जाएगा कि गुरु माँ से अग्नि अपने परिवार की क्षति के लिए मिली हुई है। दोस्तों, अब अग्नि को इस घर से धक्के मारकर बाहर किया जाएगा। उसकी असल औकात नाहर दिखाएगा। जिस थाली में उसने खाया है, उसी में उसने छेद भी कर दिया है।